नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुरंजन सरकार पेशे से एक पशु चिकित्सक हूँ और मैं small animal critical care and emergency medicine का विशेषज्ञ हूँ और मैं प्लूटो पेट क्लिनिक रांची का ओनर या veterinary डॉक्टर भी हूँ। आज मैं ये बात करूँगा कि पपीज़ को कैसे नहलाया जाए, कब नहलाया जाए और क्यों नहलाया जाए। काफ़ी सारे गलत धारणाएँ अभी लोगों के बीच प्रचलित है कि पपीज़ को नहलाना ही नहीं चाहिए, पपीज़ को नहलाएंगे तो मर जाएंगे। इस तरह का बेतुका काफ़ी बात चला हुआ है। तो इन सभी से बचने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि मैं एजुकेट कर सकूँ, बता सकूँ लोगों को कि पपीज़ को नहलाना भी उतना ही ज़रूरी है। तो देखते हैं, पहले ही बात है कि पपीज़ को कब नहाया जाए, कि किस उम्र में नहलाया जाए पहली बार। तो देखिए, इसमें ऐसा है कि पपीज़ का जब 30 दिन या लेस देन वन मंथ रहता है तो उनका जो है टेम्परेचर रेगुलेशन का पावर या क्षमता जो होता है नहीं होता है और उन उनमें नहीं होती है। इसलिए वो क्या होता है, अगर उस, उस वक्त आप नहलाएंगे तो वो पपीज़ का टेम्परेचर फॉल कर जाता है। फॉल करने से उनको हाइपोथर्मिया हो, हो जाता है और उनका डेथ हो सकता है। लेकिन ऐसे पपीज़ जो एक महीने से ऊपर हैं उनको आप नहला सकते हैं। खास करके 45 दिन से ऊपर पपीज़ को तो आप श्योर नहला सकते हैं, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। हाँ, बात यह है कि आप उन आपको पोंछना भी पड़ेगा। You have to wipe out also, that is also very important. So इसके लिए क्या करना है कि आपको जो है जो भी ज़रूरतें हैं मैं बता देता हूँ, उसको उसी तरह से इंतजाम आपको करना पड़ेगा। तो 45 दिन से ऊपर मैंने इसलिए बोला क्योंकि साइंटिफिकली प्रूवन है कि उसमें थर्मो रेगुलेशन थर्मो रेगुलेशन जिसको कहते हैं अपना बॉडी टेम्परेचर नियंत्रण करने की क्षमता उसमें डेवलप हो जाती है पपीज़ में। और ज़्यादातर तो हम लोग ये भी देखते हैं कि हम लोगों के घर में पपीज़ कब आते हैं, ब्रीडर्स जब हम लोगों को देते हैं तब आते हैं। अपने घर में अगर पैदा हुआ है तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर लेकिन काफ़ी सारे लोग तो पपीज़ को लाते हैं बाहर से ख़रीद के। तो ख़रीद के अगर ला रहे हैं तो आपके पास तो एटलीस्ट 35 टू 45 डेज़ के बीच में ही आएगा, क्योंकि वीनिंग जो होता है, जो दूध छुड़ाने की प्रक्रिया होती है, वो 35 डेज़ में ही होता है। तो आप सेफली जो है लाने के बाद समझिए कि आपके आपने 35 डेज़ या 45 डेज़ ओल्ड puppy लिया, कभी-कभी डॉग ब्रीडर्स झूठ भी बोल जाते हैं, जैसे कि समझिए कि उनका पपी एक ही महीने का है, उसको बोल देते हैं डेढ़ महीने का है, ये आपके घर में जाएगा तो जी लेगा बहुत अच्छा से, तो वो काफ़ी इस तरह से ठगते हैं। चलिए मान लेते हैं कि वो आपके घर में एक महीने में भी आए, एक महीने के एज में, तो आप अगर पंद्रह दिन और इंतज़ार कर लें, फोर्टी फाइव डेज़ होने दें, उसके बाद उसे नहलाएँ तो बिल्कुल सेफ़ है नहलाने में, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो आप जो 45 डेज से ऊपर के पपीज़ को ज़रूर से नहला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब रही बात कि आप जो नहलाएंगे तो कब नहलाएंगे, कब पपीज़ को नहलाया जाए, कितने फ्रिक्वेंटली, सात दिनों में एक बार, पंद्रह दिनों में एक बार या रोज़? नहीं, ऐसा है कि इसमें आप जो है पपीज़ जब भी गंदे होंगे, जैसे कीचड़ में चले गए, बाहर जाके भींग लिए या ज़मीन पे ही लेट गए, पपीज़ तो करेंगे ऐसा, तो अगर वो ऐसा किया तो उन्होंने तब आपको उसी आपको उसको नहलाना पड़ेगा। काफ़ी गंदा हो जाता है, स्मेली हो जाता है, बैड स्मेल आता है, उसको थोड़ा ही ना मरने देंगे। वैसे में तो गंदा रखेंगे तो फंगल डिजीज़ हो जाएगा, कोई बीमारी हो जाएगी उसे, उस स्थिति में रहने नहीं देंगे, उसको नहलाएंगे। तो जब भी आपका पपी गंदा हो या काफ़ी गर्मी हो, गर्मी की वजह से नहीं खा रहा हो, तो आप उसे ज़रूर से नहलाएं। तो ये फ्रीक्वेंसी आप कभी भी हो सकता है, जैसे गंदे और अगर खुला आपके पास जगह है तो हो सकता है हर दूसरे दिन नहलाना पड़े, या हो सकता है कि आपको सात दिन में एक बार नहलाने की ज़रूरत पड़े जब स्मेल आ जाए। तो ये आपको खुद से डिसाइड करना पड़ेगा, ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपको इतने दिन में नहलाना पड़ेगा। जैसे ह्यूमन में है कि रोज़ नहला के ही आप खाना खा सकते हैं, इंडिया में एटलीस्ट, तो पपीज़ में ऐसा कुछ नहीं है, आपको जब ज़रूरत पड़े तब नहलाइए। आइए अब आगे एक वीडियो देखते हैं, उसमें पता चलेगा कि कैसे नहलाया जाए, डॉग को कैसे नहलाया जाए, किस तरीके से नहलाया जाए। आइए दोस्तों देखते हैं ये वीडियो। इसमें बताया गया है कि कैसे पपी को बाथ देना है। इस वीडियो में ये जो दिखा रहे हैं ये कि फर्स्ट पपी बाथ, माने पहली बार ये नहाने वाला है। क्या क्या सामान लगेगा, टॉवेल, सोप, स्क्रबर, मग, ये सब तो दिख रहा है। और एक साफ से जगह में ये पपी को रख दिया इन्होंने। अब ये नहाने की तैयारी में है। डॉग को बोलते हैं कि एकदम होमली फील करवाना है, ऐसा नहीं हो कि वो घबरा जाए ताकि फिर दोबारा नहाना नहाना ही नहीं चाहे। तो ये देखिए, ये जो बोल रहे हैं कि आके पहले पपी को एक स्क्रबर, एक ब्रश से ब्रश कर देना है। तो इससे नहलाने से उनका क्या होता है ना कि वो हेयर्स खुल जाते हैं, उसके बाद पानी अच्छा से अंदर जाएगा। अब ये देखिए, इन्होंने पहले अपने फीलिंग देखा कि एकदम ल्यूक वार्म वाटर है, बहुत ज़्यादा गर्म ना ठंडा, अपने हाथ में लेके देखना है। उसके बाद ये भिंगो रहे हैं उस डॉग को। उस पपी को भिंगोने के बाद अब देखिए कितनी अच्छी से, अच्छे तरीके से और पपी भी कितना एंजॉय कर रहा है। तो ये देखने वाली ये बात है। अभी ये शैम्पू लिया इन्होंने अपने हाथ में और इसे पूरी तरह से लगाया। अभी देखिए कैसे राउंड राउंड हाथ करके ये उसे लगा रहे हैं, शैम्पू को मसल रहे हैं। और ये देखिए पूंछ के तरफ में, पैरों में कितनी अच्छी से, कितनी क्यूट, डॉगी भी बहुत क्यूट है, बहुत एंजॉय कर रहा है, ये शैम्पू कर रहे हैं। इसी ढंग से आपको भी शैम्पू करना है। ये देखिए <laughs> देख के कितना क्यूट क्यूट लग रहा है एकदम। ये पहली दफ़ा नहा रहा है इतना अच्छा से। ये देखिए, और इस, बिल्कुल इसी ढंग से हम लोगों को भी करना है, लेकिन इसमें एक अंतर है जो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। जो ये तो फॉरेन का वीडियो है, हम लोग अगर फॉरेन का वीडियो करेंगे, नकल करेंगे इंडिया में, तो फिर हम लोगों का डॉग तो सर्वाइव नहीं करेगा। तो फॉरेन के का सभी टिप्स हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो जैसे नहाने वाली बात है, ये शावर से कर रहे हैं, ये तो सही है, लेकिन आगे मैं बताऊंगा क्या अंतर है जो हम लोग नहीं कर सकते हैं इंडिया में, वो लोग कर सकते हैं। तो अभी देखिए एक डॉग को नहाया जा रहा है। अभी देखिए टावल से रैप करके नहलाना है, ये पोंछना है, जैसे इन्होंने पोंछा, एकदम बिल्कुल इसी तरह से पोंछना है। ये देखिए कवर कर दिया है और वार्म है डॉग, पपी एकदम वार्म है और एकदम बड़ा कंफर्टेबल पपी फील कर रहा है। ये देखिए एकदम अच्छे तरह से रगड़ रगड़ के उसे नहा रहे हैं और पपी ने भी अच्छा से अपना वो झटक के कर दिया। बस यही शुरू है। ये इन्होंने हेयर ड्रायर इस्तेमाल किया है अपने पपी को सुखाने के लिए, इसको नहीं करना है। ये जो है इंडिया में जहाँ गर्म वेदर है, अगर हेयर ड्रायर का कूल पोर्शन भी आपने इस्तेमाल किया ना, तो क्या होगा कि उसको कुछ गर्मी आ जाएगी, उसको उससे हानि हो सकता है, उसके स्किन में असर पड़ सकता है। हेयर ड्रायर ठंडे देश के लिए तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि उनका देश ठंडा है, हम लोगों का तो काफ़ी गर्म है, गर्मी के दिनों में तो कहना ही नहीं है। तो आप अगर वो वैक्यूम क्लीनर आपके घर पे हो जिसमें उसका ब्लोअर इस पार्ट आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो बेटर है। या वो नहीं भी हो तो आप पुराना ये टॉवल लेके, पुराना अखबार लेके आप कर सकते हैं। तो ये देखा आपने कितना अच्छा वीडियो था और कितना अच्छा, कितने अच्छे ढंग से करना है। तो यही आपको ध्यान रखना है। अब मैं बताता हूँ कौन से शैम्पू से आपके डॉग को नहलाना है।
तो dog को जो नहलाना है उसके लिए आपको जो पपीज़ हैं उसके लिए आपको केमिकल फ्री शैम्पू लेना पड़ेगा। केमिकल फ्री शैम्पू मतलब जो मेडिकेटेड ना हो, पाराबेन फ्री। हम लोगों के पास ये भी चक्कर है ना, जैसे विदेश तो है नहीं, ये देश है हम लोगों का, भारत देश है, तो यहाँ हम लोगों को कई एक तरह के शैम्पूज़ मिलते हैं और लेकिन puppy shampoo नाम का बहुत ही इक्का दुक्का मिलता है। जिन लोगों को जानकारी है वो तो ठीक है, जिनको नहीं जानकारी है उनको प्रॉब्लम है। तो puppy shampoo में आपको आ जाएंगे, ये मैं स्क्रीन में दिखा दूंगा, वो कैप्टन जैक का आता है puppy shampoo और एक फीडोमेट का आता है puppy shampoo, वो भी केमिकल फ्री है। ये दोनों शैम्पू आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इनमें केमिकल नहीं है। और anti tick shampoo, anti fungal shampoo, इस तरह का शैम्पू अगर आपके पास आपको मिले तो फिर आप जो है वो हमेशा इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर टिक्स है तो टिक्स के लिए आप इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद उसे छोड़ दीजिए। फंगस है, फंगस के लिए इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद उसे मत इस्तेमाल कीजिए। रेगुलर शैम्पू रेगुलर दिन के लिए है, तो क्योंकि ये जो एंटी टिक शैम्पू है, एंटी फंगल शैम्पू है, इसमें काफ़ी केमिकल मिला रहता है जो उसके स्किन के लिए बहुत ही हानिकारक है। और क्या करेंगे ना, अगर ये इस तरह का शैम्पू हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, उनके बाल झड़ जाएंगे, तो वो हो सकता है खुजली भी हो जाए, स्किन ड्राई हो जाए, इस तरह का काफ़ी सारा चीज़ हो सकता है। तो वो ना करें, रेगुलर शैम्पू इस्तेमाल करें। और पपीज़ के लिए खास करके puppy shampoo आता है। अभी मेरे दिमाग में ये मुझे याद आ रहा है, तीन कंपनी का है, एक फिडोमेट का है, कैप्टन जैक का है और एक टीटीके का भी एक शैम्पू है जो पपीज़ के लिए आप कर सकते हैं, सेफ़ है। मैं दिखा दूंगा उसे स्क्रीन में। तो ये थे। और अगर आपको इसमें बाथिंग संबंधी कोई और जानकारी आप चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसको जवाब दूंगा। वैसे अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि Dogs को क्या, पपीज़ को क्या खाना दिया जाए, कितनी बार खाना दी जाए, उन्हें पाउडर लगवाया जाए या नहीं लगवाया जाए, एंटीटिक पाउडर क्यों नहीं लगवाया जाए, इस तरह से काफ़ी सारे टिप्स हैं जो मैं बताऊंगा अगले वीडियो में। तब तक आप मुझे सब्सक्राइब करें, ये वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और ताकि मेरा और मुझे बढ़ावा मिले। Thank you.